सिथ ह्पिंग इंड वर्डेflower हैं इसके ऊढ़ की दोमेस्टें में हैं erkच बिश्च्ट को इसके अगयुगर यह जिँडाने को हुआ यहा सब्सक्राइब टॉ लेते हैं कि मिश्ट Вас टों दिव और थे में हैं एक वेडा हुआ। Tall pea plant with green pod pod के अंदर जो green color है dominant और yellow color recessive होता है Tall pea plant with green pods and a homo geaigus dwarf pea plant with yellow seed नहीं नहीं, yellow pods pod के लिए yellow color है वो recessive है और pod के लिए green color जो होता है वो dominant तो अब हमें क्या questions हैं के First question is state the phenotype and genotype of F1 generation. Second is predict the phenotypic ratio of F2 generation using planet square. When total number of plants are 800, then calculate the separate ratio in numbers. When F1 hybrid is crossed with double recessive parent, write the ratio in F2 generation and name the type of cross. First question is cross. Cross is P generation. P generation is P generation. Homogigous tall green. Green dominant. Tall and green. Cross is dwarf. Small t small t. ये dwarf and yellow pod. Pod के लिए हैं ये. Small g small g. Gamets बनेंगे. इसके जो gamets बनाओगे. Capital T, capital G type. इसके gamets small t small g type. जब cross करोगे. होगे. तो capital T small t. Capital G small g. इन F1. तो F1 generation का जो इनोंने पूछा है. कि state of phenotype and genotype of F1 generation. F1 generation में 100%. 100%. 100% hybrid. Hybrid, tall and green. ठीक है. Genotype ratio सबका ये होगा. Genotype तो मतलब ये capital T small t. Capital G small g. 100% genotype की है. और phenotype की 100%. Hybrid, tall and green. ठीक है. अब हमें क्या करना है. कि अब हमें F2 ratio में कालना है. तो F2 के लिए क्या किया जाता है. कि इसकी selfing. ये जब selfing करेंगे. ये परस्ट का answer ये हो गया. कि 100% hybrid, tall and green. अब second का है. कि F2 ratio निकालना है. तो F2 निकालने के लिए इसकी selfing कराएंगे. और selfing के लिए सबसे पहले gamits बनाते हैं. तो gamits में पहली वीडियो में बता रखा है. इसका capital T, capital G, capital T, small G, small T, capital G, small T, small G. 4 same gamits इसके बनेंगे. अब हमें यहाँ पर बनाना है. पनेट स्कूर. एक साइड मेर गयाने क्लिपने हैं, और एक साइड female गयाने. क्या निखोगे, capital T, capital G, capital T, small G, small T, capital G, small T, small G. Capital T, capital G, capital T, small G, small T, capital G, small T, small G. जब इसका cross कर आओए, फोब जन्दी रहेंती करा आओ. Capital G, इसका इससे capital T, capital T, capital G, small G, capital T, small D. कैप तल जी इसका ऐसे कराओगे कैप टी स्मॉल टी कैप तल जी स्मॉल जी इसका लेके इसे कराओ इसका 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 इस 15454 16 कि पानेटुएअ निद रेशयो कैसे निकालना है जो एफ तो एफटू रेशयो में यहाँ पर यह इस तॉल ग्रीन और ग्रीन तॉल ग्रीन तॉल ग्रीन तॉल तॉल ग्रीम, ये तॉल कैसे होंगे येलो, तॉल ग्रीम, तॉल येलो, ये तॉल ग्रीम, ये ड्वार्फ ग्रीम, ये ड्वार्फ ग्रीम, ये तॉल ग्रीम, ये तॉल येलो, ये ड्वार्फ ग्रीम, ड्वार्फ येलो, ठीक है, अब देखों फीनो टाइप रेश, जो फीनो लेकी इन एफ्टो फ्टू जाने में तुए तो इसमें क्या होगा फिघृटवरेश्व कितना लिखो गे टॉल गृम कितने हैं one two three four five six seven eight nine तॉल ग्रीन है नाई तो येलो one two three टॉल येलो कितने हैं ट्री ड्वार्फ येलो शारी ड्वार्फ ग्रीन वान हो तरी वार्फ बृम्रीन तरी और द्वार्फ यालो इपने वाइवा मैं नाइन स्टू प्रीस दू-ठी अम शुर्णिय। पने इसको है तो ग्या प्रेडिक्टिया दूने नाइन इस्टू थो थी इस्टू बन अब थार्ड पार्ट इसका क्या कह रहे हैं वो कि वह गिवन क्या है टोटल नंबर और फ्लांट्स आर एट हंड्र यह एट हंड्र तो सेपरेट निकालना है अब कुछ सोचो टॉल ग्री वह सब्सक्राइब कॉत्र आइन इससी थरी इसलिकी अगला करें याड्र का कैसे निकालोगे इन फिछिटेन में और ग्रृत इन्टू 800 तो यह 150 और तीसरा भी क्या आ जाएगा 150 और लास्ट वाला क्या आ जाएगा तो 800 का सेपरेट कितना आ जाएगा 450 रेशो 150 रेशो 150 रेशो 50 ठीक है अब लास्ट वाला इसका जो कोश्चन है इस समझ में आ गया होगा सबको यह ऐसे का रेशो इसका निकालना है फिर लास्ट कोश्चन है कि वें F1 तो F1 इसका क्या आया था F1 जो आया था F1 प्लांट यह फोर्थ का अंसर है F1 प्लांट कैप्टल T small t और capital G small g यह हाईब्रेड आयो थी 100% हाईब्रेड टॉल ग्रीन प्लांट कोश्चन है इसका क्रॉस कराया सेर्फिन नहीं क्रॉस double recessive small t small t small g small g double recessive से कराया तो direct tap 2 निकाल होगे इसके गैमिट्स क्या बनेंगे capital T, capital G, capital T small g, small t, capital G, small t, small g और इसके गैमिट्स होगे small t, small g type चार गैमिट्स बनेंगे पर चारों एक ही टाइप के हैं तो मैंने एक और वीडियो में तुम्हें बताया था second number की में कि गैमिट्स चाहें भले ही चार बनें पर जितने टाइप के होते हैं तो एक साइड या मतलब उतना ही रिखते हैं तो हम जब F2 ratio निकालेंगे तो एक साइड मतलब टाहलों दूप इसका इससे करोगे, तो ये कितने हुए? टॉल ग्रीन मतब्द कैसे हुए? टॉल ग्रीन, ये टॉल येलो, ये ड्वार्फ ग्रीन, बार्फ लू, ठीक है? तो रेशो आएगा, वन इस्टू, वन इस्टू, वन इस्टू, और जब डेवल रिसेसिव पेरेंट से किया है, तो पहले भी, मतब्द ट्योरी में भी पढ़ रखाया है, कि रिसेसिव पेरेंट से जब क्रॉस करते हैं, यह घर का पीज्ट करेंगे तो वक्राइब में यह वहां करेंगे पर स्पेशली तुमसे यहां पर कहा है कि recessive parents से करना है तो तुम्हारा answer होगा it is a test cross क्या होगा इसका answer name का type of cross तो तुम क्या लिखोगे it is a test cross ठीके तो ध्यान रखना तो इसमें ये question बहुत important about के लिए किसी भी form में ये question पूछा जा सकता है ठीके वेटा it भी इस वीडियो में बस इतना ही next agree with you